नमस्कार आप देख रहे हमारा विशेश कारिक्रम आध्यात्मी ज्यांद चर्चा तो आयम शुरुवात करते हैं कारिक्रम की और जानते हैं विचार कबीर पंथी पार्खी, संत अभिलाज दास बुर्हानपुर, गद्धी से संबंदित, इलाबाद गद्धी सीन बनाम जगत गुरु ततोदर्शी, संत रामपाल जी महराज, सत्लोक आश्रम बर्वाला, जिला हिसार हरियाना के विचार स्वामी जी, आप जी का इश्ट देव कौन है? सद्गुरु, सद्गुरु इश्ट देव है सद्गुर जी से आपका क्यातात प्रिया है? सद्गुर जो सच्चा ग्यान देने वाला मनुष्य है जो सच्चा ग्यान मनुष्य दे उसे आप सद्गुर मानते हैं स्वामी जी क्या जीव ही ब्रह्म है? बिलकुल, जीव ब्रह्म ही उना परा है, बेदान भी कहता है जीव ब्रह्म ही है और कहने वाला जो समझने वाला जहाँ जाओ जीव स्कूल में मिलता है, कॉलेज में मिलता है, कारखाने में मिलता है, खेत में मिलता है, दफ्तर में मिलता है, मंदर मस्जिद में मिलता है और जगा जीवी ही तो मिलते हैं जीवी ही ब्रह्म है इसमें कोई संदेह की अरोर्त नहीं है स्वामी जी क्या आप कभीरपंथ से संबन देते हैं आप कभीरपंथ ही हाँ कभीरपंथ एक समाज है और एक पंथ बना है और कहाने की दृष्टी ठीक है स्वामी जी संसार का कोई उत्तुति करता है या स्वेम नर्मादा से बनता है तता समय आने पर अपने आप बिगड़ जाता है न तो बिगड़ जाता है न असरवता बना है ये बीजे पहले बृक्ष अंडाय के मुर्गी ये प्रवारू पनादी अनन्त है द्रब नित्ते हैं उनमें गुरधरम नित्ते हैं उनके गुरधरमों से सिष्ट करम नित्ते है ये कही ना आरंब है ना आंत है ये सब समय चलता रहता है संसार की उत्पत्ती कैसे होई संसार की उत्पत्ती ही नहीं होई गुर्धर्म हैं और जिन गुर्धर्म और क्रियाओं से स्ष्ष्ट होती है वो गुर्धर्म मुल्धर्म में नित्ते हैं इसलिए सदा से जड़्चेतन हैं सदा से उनके गुर्धर्म हैं और सदा से उनका प्रवाह है स्वामी जी पारक सिदान्त को फली बूत करने के लिए आपके पंत के परवर्तक ने कौन से गरंद को अधार माना है वो तो बीजक उनकी बानी है बीजक है उनकी बानी है मुक्ष उनकी रचना है ये कौन से गरंद से परमानित है बीजक कबीर बीजक कबीर वीजक स्वामी जी जीव की मुक्ती भगती से संबव है किसी मंतर के जाब से संबव है या ध्यान लगाने से संबव है मंतर जाब से मुक्ती नहीं होती है स्वामी जी अभी आप हम आप से चाचा कर रहे थे आप बता रहे थे कि भी धाई गंटे ध्यान लगाते हैं या तीन गंटे ध्यान लगाते हैं तो ध्यान का मोक्ष मारग में या भगती मारग में ध्यान का क्या में ध्यान का आरता है कुछ नसोचना पहला दान तो यह है कि किसी महापुरुष का चित्रमन में लेकर कि उसे मन रोकना आखे बंद के तो आखों में जो गर्मी तैदी की दिखाई देती उसे मन ठाराना या सांस पर मन ठाराना तो यह सब क्रिया योग हैं आलंबन है सहरा है पहले अंतिम ध्यान है कुछ न सोचना तो स्वामी जी आपका मानना है कि मुखती के लिए किसी दिखेश मंतर जापकि आउ सकता नहीं है नहीं यह कोई जरूर्त नहीं है और जो जपते हैं वो बुरा नहीं है वो जपना चाहिए उनको जब जपेंगे समझेंगे वो जब उपशूट जाएगा तब तो अंतरमुक हो जाना है वहाँ जब तब कुछ नहीं क्रियाशून स्वामी जी संसार की उत्पत्ति पर कुछ परकाश दाने है मैं तो पहले कहा सदा से जगत है सदा रहेगा स्वामी जी कबीर साहिब को आप किस रूप में मानते हैं कबीर साहिब को सदगुरु मानते हैं मानो मानते हैं मानो रूप में मानते हैं सदगुरु महानसंद चमतकारी नहीं मानते हैं चमतकार पारक्षित्दान में कहीं नहीं माना जाता है, सब मनुष्य हैं, दुनिया के बड़े-बड़े पुरुष जिनको लोग अवतार बना डाले और दूत बना डाले इश्वरका और कुछ सब मनुष्य हैं केवल, वो तो अलग किता मढ़ी जाती है अपना परचार अना परणको लोग करने के लिए, अवासत्त आता है, इसलिए वो सत्त दब जाता है अव वास्तिक्ता यह हैई कि जितने महा पुरुष मनुष्य हैं, जितनी पुस्तके हें मानों की रचनाएं हैं, जितनी संब्रदा हैं मानों की चलाएं हैं स्वामी जी कुछ संतिया कुछ महंत कवीर जी को परमात्मा मानते हैं क्या वो सही है हाँ बहुत लोग है वो ज्यादा लोग है वो मानते हैं कि कवीर साहब परमात्मा है अनंद ब्रहमान नायक है उनको धन्यवाद है लेकिन हम इस को मनुष मानते हैं और यही वास्तक्ता है स्वामी जी आपके पुजेगूर देश्जी का नाम जाना सकती है आँ बिल्कुल सद्धूर स्रीराम सुरथ साहिब स्वामी जी कि आप जी का या आपके पंथ का पारक पंथ का इष्ट देव कौन है कभीर साहब है कभीर साहब ही हमारी इष्ट है कभीर साहब को तो आप मनुश्य रूप में है तो मनुश्य तो हमारी इष्ट है स्वामी जी कही जगें दिवारों पिल का मालिक है इसका क्या मतल है हाँ ऐसी धरना वह भी है सारी शृष्ट में एक नियम है विशुनियम लेख सब चलता है वह नियम ही क्हास है जो संसार की गद्विद में है उसको वेदों में रित कहा गया है संदिलावद जी आसे ठैजार बरसपुर होए है चीन में उनकी ताव टीचिंग नाम की पुस्तक उस पर मेरा भास से भी है तो उसमें उन्होंने ताव कहा है ताव विश्णियम विश्णियम से संसार चलता है स्वामी जी क्या प्रमात्मा अपने साथ दखेपाप नास करता है विश्णियम को लोग अस्थूल बना करके एक ऐसा बना देते हैं कि वो किरपा और कोब करता है किरपा कोब करने वाला कोई नहीं है जो हम करेंगे वो भरेंगे लेकिन कमजोर मन को ये चाहिए कि हम पाप भी करें तो बंदना करें तो छमा कर दे इसलिए लोग गड़ते गड़ते ऐसा भावक भगवान बना लिये हैं कि सारा पाप कर उसका नाम ले लो कट जाएगा और इससे गड़वड़ी और बढ़ी है कोई काटने वाला नहीं है जो हम करेंगे वो भारेंगे चाहे गिरस तो चाहे सादू हो जो करम करेंगे फल पाएंगे कहीं जाएंगे नहीं पारक पंथ जो बुरहनपुर से ही चला थे नहीं पारक शिद्दान तो कभी साह से चला और पुरुन साहिब पारक्षिद्धान के बीज़क टीका लिखे लेकिन उसके पहले गुरदयाल साहिब ने कभीर परिचे लिखा पारक्षिद्धान पर जो फटुवा बिहार में थे और रामराज साहिब ने पंजगरंथी लिखी जो बिहार में थे तो इस प्रकार धनोती में पारक्षिद्दान्द का विचार होता रहा तो कभी साहिब के बाद ही से पारक्षिद्धान का विचार होता रहा है और बुरानपुर में तो डेर सो बरसों से पारक्षिद्धान परचारित हुआ उसके पहले से पारक्षिद्धान रहा है क्या कभी वेदों को भी पढ़ा है वेदों को पढ़ा लेकिन यहां तो वेदों को पढ़ा वेदों पर लिखा वेद पर मेरी पुस्तक वेद क्या कहते हैं जो 700 प्रिष्टों की है और दस बरस में उसकी चार संसकन चप गए हैं हमारे में तर कहते थे कि आपकी सब पुस्तके चलती है वेद तो आपकी जीवन में एक बार चपएगा क्योंकि समझते थे गूर है परन्त वो चार बार चप चुकी दस बरस में तो वेद तो पहले से पढ़ता हूं आज भी लेकिन स्वामी जी हमने सुना कि वेदों परमात्म को देव मान करके उनकी उपासना जादा है सूर्य अगनी वरुन मरुत इंड्र ददिक्रा ये सब प्राकृतिक शक्तियां है इनके प्रति उपासना है और आध्यात्मिक चिंतन जगह जगह है उसमें कोई अस्थोल इश्वर को कहीं नहीं माना गया है देंधारी अवतार य क्या कभी गेता जी को भी पुड़ा है घूब पढ़ा गेता घर में राकर कि तो कंठे था करीब करीब और गीता सार मेरी पुस्तक है अभी महावारत में पूरे गीता को लिखा हूँ गीता का ज्यान अर्धुन को किस ने ने जहां तक रूपक है उसमें किश्ण भगवान कहा अवरजुन ने सुना लेकिन स्रीकृत महराज के बाद बहुत गीता बनी है इसा के कुछ बरस पहले से लेके पीछे तक 500-600 बरस तक बनती रही है उसमें गीता सार की भूमका में इस सब में पर्मार दिया हूं लेकिन अनोखी पुस्तक है और उससे लाब लेना चाहिए ज गीता का ज्यान किष्ण ने कहा वही तो कहता हूं रूपक के अंसार किष्ण ने कहा और जो ने सुना यह रूपक है लेकिन लेखक तो और कोई है अब लेखक के विसे में एक निर्णे करना विदव्यास नाम माना जाता है अभी आपने सुने कबीर पंथी पार्खी संत अभिलार्स दास बुर्हानपुर गदी सी संबंदेत इलहबाद गदी सीन के विचार और आएए अब जानते हैं जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज सतलोक आश्रम बर्वाला जिला हिसार हर्याना के विचा सत्गुर्देव की जय बंदी छोड कबीर परमेश्वर जी की जय बंदी छोड गरीवदास जी महराज जी की जय स्वामी राम देवानंजी गुरु महराज जी की जय हो गरिव नमाँ नमाँ सत पुरशकों नमस्कार गुरु की नहीं सुर नर्मनी जन सादुआं संतों सर्वस्ती नहीं सत्गुरु साहब संत सब डंड़ तंपरनाम आगे पीछे मज हुए तिन कुजां कुर्वान डंड़ वतम गोबिंद गुरु बंदू अविजन सोई पहले बए परनाम तिन नमाँ जो अगे हुए पुन्यातमों आप जी सुनते आए हो विसेश कर दो तीन वर्सों से के सन दो हजार बारा में परले ओएगी अब वो परले का अर्थ कैसे लगा कर पेस करते हैं कि पर्च्वी पर सर्वानास हो जाएगा ये वो परले नहीं होगी ये अध्रम की परले होगी अध्रम का सर्वानास होगा अग्यान की परले होगी और ग्यान का विकास होगा ये वो परले अब सन दो हजार बारा में होगी परम पिता परमातमा पूर्ण परम सर्वा सर्ष्टी रचनार कबीर देव जी, कबीर परमिस्वर जी हम सभी आत्माओं के जनक है ये सर्वे सिर्ष्टी रजनहार है और हम सभी पराणी जितने भी काल के इस लोक में हम फसे हुए है ये सभी जीव उसी परमात्मा के आंस है वो हम सब का मालिक है, स्वामी है इस ज्ञान से, सत्संग से पुन्यात्माओं को जो परमात्मा की खोज में लगे हुए है उनको ये तो विश्वास हो चुका है, लगबग हो जाएगा नहीं तो ज्ञान सुनने से के कबीर इस गोड कबीर परमात्मा है, सत्पुर्स है सारे परमानदास ने जिखा दिए अब क्या समस्या आवेगी आपके समक्स कि यद ही कबीर साहिब ही वगवान है तो फिर बिलकुल सही है, फिर कबीर पंथ में जितने महपुर्स हैं जो गुरूपद पर हैं आम जनता, जन साधारन के मन में बोले भालों के मन में ये बात मन में आवगी के भी सभसे पुराणा कबीर पंथ में कुण सा सथान है हमारे किया और बिमारी है हम सभसे पुराणे को महतो पुर्स मानते है तो पुन्यात्माओं अब बोली आत्माओं उन कबीर पंथ के उन नकली संतों के जाकर फसना जाए इसलिए अब थोड़ा सा ये सतर कोर करना पड़ेगा तो पुन्यात्माओं अब बोली आत्माओं के ऐसी समस्या और आवेगी एक प्रिवार था रादा स्वामी पंत से आया था सन 2003 में पूरा प्रिवार आया यहाँ यहाँ पर दिखसा ले ली क्रोतासर में और अच्छी लगन से लगे रहे हैं फिर उनके मन में भी यही दोस पैदा हो गया सारा ग्यान समझ गया के वही दामा खेडा के अंदर धर्मदा साहिब जी की गदी से सब मंदित संत बताए है कोई शर्फिरा मिल गया उनको दामा खेडा के गदी का कोई भगत उसने बता दिया उनको के पूर्ण मोक्स चाहिए तो दामा खेडा गदी वालों से ही होगा कबीर साहिब ने उनको वरदान दे रहा है उनको जाडालान का वरदान दे रहा है कनपेड जाडन का कबीर साहिब ने तरिम बता रहा है जो सचा नाम देगा उस से मोक्स होगा सच नाम ते वन सचे नहीं नाद से होगा यानि आज तक किसी ने देख लो नादवाले जितने यानि वचन के सियसे उन से ही हमारा पंथुजागर हुआ है और जिसके पास सही नाम है उसी से मोक्स होगा किसी पीडी से लिए उनका वाबात पक्की जचगी अकराम पाल तक पांचार वरस से लगया नाम देने और वो तो बहुत पुरोणा बुताया यहा प्राप्त हो चुका था सार नाम तो मालक ने कहा था थोड़ा सा और रोसनी होलन दे फिर जल्दी दिया करेंगे अभी तो थोड़ा क्हेंच कर लेना है समय बढ़ाना है तो उनने जा कर पूछा जी ममने नाम दे दो दामा खेड़ा पहुंच गया हो बोले वह ठीक बैठो नाम देते हैं उनने सुना दिया पूरा सब्द अजर नाम अमर नाम पाताले सब चंदू नाम योई अनसका काम है वह देखें उनके मूह की तरफ है वह कहने कि सत नाम कोन सा हो तबला यह है जो कुछ है जो कुछ है बस यह है अब वह वहां से तो खिस्यानी बिली ओकर आग उनने फिर सकीम बनाए किसी से न बताया कि वहां कबीर चौरा है कासी में वहां परमसंत पाऊंगे वहां दके खाए आख्यर में वह बगती से हीन होगे यहां से भी गई तो केने का भाव यह पुन्यात्मा हूँ इस काल ने तो कई से कंजे कस राखे है बहुत बंदन बाद राखें पर अब ये सारे समाप्त करने पड़ेंगे दा सारे समाप्त करेगा और ऐसा करतेगा इन सब को के इनके पास खकनी सब के जोड़े खाली करके दिखा दूँगा अग देखो अब इस कबीर प्रमात्मा के नाम पर काल के बारा पंठ चले और उन्हीं का इतना विस्तार हो गया है कि कई करोडों की संख्या में कबीर पंठी है कई करोड लगवग बीस करोड से भी ज्यादा होंगे पूरे मिलाकर के भारत वरस में कबीर पंठी लेकिन हैं वो नकली संटों से प्राप्त ग्यान युक्त वो ग्यान पूरा नहीं उनका ना उनके पास बक्ती मार रखे अब उनी पंठों में से एक और पंठ पंठ प्या है जिसको पार्खी पंठ कहते हैं अब अन्य जितने कबीर पंठ में जो बेसक वो काल से प्रेरित हैं नाम उनके पास यथार्थ नहीं है परमात्मा कबीर जी को वो मैतों देते हैं परमात्मा को मानते हैं और सत लोग सच्खंड उन सतानों को भी मानते हैं लेकिन उनका नाम गलत है उनकी पूजा की विधी गलत है अपने अत्माँ जैसे किसी को ये ग्यान हो जा कि इस व्यक्ति को ये रोग है और उस रोग का नास करने की ओस्दी है नहीं तो उस ग्यान का लाब क्या उसका कोई यूज नहीं ये भी ग्यान हो गया कि इसको ये रोग है और उसकी ओस्दी नहीं तो ये हमें सब को ग्यान हो गया कवीर साहिब के ग्यान से कि हम सत लोग से आये थे यहां फस गये और यहां का काल भगवान है इसको एक लाख मानो सरी धारी प्राणी नत खान का सराप लगया हुआ है तो हम सभी दुखी इसलिए हैं कि हम सतलोक नहीं गई सतलोक जाने से हमें सुख होगा लेकिन उनकी जो सिध्धान तुध्धान है ये सभी कबीर पंथी जो हैं कबीर परमेश्वर जी को केवल सत्गुरू मानते हैं परमात्मा नहीं मानते हैं और परमात्मा को सतलोक में निराकार मानते हैं ये जो कबीर पंथी हैं ये अस्तितो बगवान का मानते हैं बगवान है परमात्मा है सत्पुर्स है जीव भेन है लेकिन इनके पास मोक्स मारग नहीं यथारत ग्यान नहीं सत्पुर्स का जैसे आमने आम के महिमा का ग्यान हो गया आम के कि कितना स्वादिश्ट फल है और उसका बीज है नहीं आम के सथान पर बबूल का बीज दिया और और आसा लगाएं बैठें आम की तो ये सारी ये बात बिगड़ी ये तो दसा है कबीर साहिब के उन बारा पंथों और उन से निकली हुई उन्यकों ब्रांचों की और एक जो पार्खी पंथ है ये तो कत्ये नास्तिक लोग हैं इनका क्या विधान है के एक तो येक मानते हैं के जीव ही परमात्मा है बताओ जीव ही बगवान है और फिर कहते हैं ध्यान लगाओ और ध्यान की अंतिम उपलबदी ये क्या बताते हैं के विचार सुन्य हो जाओ बैस ये अंतिम ध्यान की प्रागाड़ता है और जीव ही भगवान है ये ते इनका ग्यान है और विचार सुन हो जाना ये इनका ध्यान है इन ते कोई पूछन वाला हो बले पुरसो जब जीव ही भगवान है तो फिर साद ना की और ये आसरम बनान की ये पूछ तक सापन की किया हो सकता रहेगी दो एक्षर की बात है, बगवान तो हैनी जीव ही बगवान है बताओ, कोई बुदीमान वेक तीस बात को सिविकार कर लेगा और उसने भी लाखों लोग बका राके, मुर्ख बना राके, अभी लास दास नाम का एक ये पार्खी संत कहलाता बताई रिको संत के त्यानेवी सरमावा उने अभी लास दास नाम का एक संत है इलहाबाद और कई सथानों पर उसने आसर बना रखे एक बुरहानपुर नाम का एक सथान है सहर है और वहां इस पारक सिद्धान्त के बहुत से महात्मा रहे हैं बहुत पराणा डिड़ सोवर्स पराणा लगबग वो सथान है अब इनकी क्या थूरी है ये पताता हूँ आपको ये कहते हैं इस्वर परमात्मा कोई नहीं जीव ही ब्रम अर्थात परमात्मा यानि इस्वर है शिरिष्टी का कोई करता नहीं है जगत को ये बिना इस्वर का मानते हैं ये कहते हैं इस्वर है ये नहीं बगवान है ये नहीं तो ये परमात्मा रहित मानते हैं इस संसार को और शिरिष्टी को ये जीव को परमात्मा कहते है बताओ या कोई बात है जड़ासी को इस बुद्धिमान की इन आदी संक्राचारिय जी ने 2520 वर्स पूरफ आदी संक्राचारिय जी का जनम होया था यानि इसाद जी से 508 वर्स पूरफ उस समें इस आदी संक्राचारिय जी को क्या हुआ कि आठ वर्स की उमर में इन मप्रेड़ना होगी क्योंकि पिछले पुनकरमी प्राणी थे और ये जाफ से एक संत के जो गुफा में रहता था और छे मिने में या दो मिने में तीन में नौ में वो गुफा से निकलता था उसका बोल बाला सुनके आदी संक्राचारिय जी वहां जा बैठे जब वो निकला उससे प्रार्थना की ज्यान समझाने की तो उसने उटा पाठ पड़ा जिया उस बोली आत्मा को कि जीव ही बिरम है अब इस ही विद्धान को आग्गे परचार करने लगे आदी संक्राचारिय जी जांसे हिंदू धर्म का ये उथान माना जाता है प्राकाट्य माना जाता है तो उसमें ये सब जगे जाकर आपने गुरु जी के विद्धान को बताने लगे तो उसमें भी इतने वो दीमान विक्ती थे उन्होंने कहा के हे मातमा जी जब जीव ही बर्म है तो फिर हम न करना के रहे गया हम आप बगवान है फिर क्यों दर दर आप अपना परचार करते पिर रहे हो आप भी बगवान और आप भी बगवान फिर हमारा करना के रहे गया फिर अब ये बात उस आदी संक्राचारी है कि भी समझ मागी भी बात तो या भी ठीक है ये बात तो जची नहीं क्योंकि फिर गुरु जी उनके जीवित थे अब उस विद्धान को साथ लेकर चलना गुरु परमपरा थी उसकी लेकिन अपनी सुजबूद से फिर कहा कि तुम स्री किरसन की स्री विष्णु जी की और स्री संक्र वगवान की पूजा करेकरो या दया परमात्मा की थी यदि वो बात सुविकार हो जाती हमारे पूरुजों द्वारा तो आज कोई राम नाम लेणिया नहीं पाओ सारे नास्तिक हो जाते अब यही बीज इब बो रहा है यह अब इलास दास नाम का एक कबीर पंथी कवाव है कबीर पंथी कवाव है और कबीर साब के विप्रित सारा ग्यान बतावा तो यह काल का पका दूथ है स्वामी जी क्या आप कबीर पंथ से समस्भन देते हैं आप कबीर पंथी है कभीर पंत एक समाज है और एक पंत बना है और कहाने की दिष्टी ठीक है हूं ही स्वामी जी कि आप जी का या आपके पंत का पारक पंत का इष्ट देव कोन है कभीर साहब है कभीर साहब ही हमारी इष्ट है कभीर साहब को आप मनुश्य रूप में है तो मनुस्य तो हमारी इष्ट है, बिल्कुल मनुस्य में इष्ट है और पंत की दिष्टी से और बोत की दिष्टी से वही हमारे सर्वोपर इष्ट है स्वामी जी क्या जीव ही ब्रह्म है? बिल्कुल, जीव ब्रम्म ही उना परा है, बेदान भी कहता है, जीव ब्रम्म ही है, और कहने वाला जो समझने वाला है, जहां जाओ, जीव, इस्कूल में मिलता है, कॉलेज में मिलता है, कारखाने में मिलता है, खेत में मिलता है, दफतर में मिलता है, मंदर मस्जित में मिलता संसार की उत्पत्ती कैसे हुई संसार की उत्पत्ती ही नहीं हुई संसार सदा से है अपना अत्मा यह क्या बताते हैं कि यह जगत जो है अन इस्वर है यान बिना इस्वर का है जीब बगवान हो गया तो श्रिष्टी का कोई करता नहीं तो इसका मतलब यो बिना बगवान के हुआ अब हमारी स्रीमत भगवत गीता क्या बताती है कि जिस विक्ती की ये सेटेटमेंट है कि जगत का कोई करता नहीं ये अपने आप बनता और विगड़ता रहता है यानि परले होती है फिर स्रिष्टी होती है अब उसके बारे में स्रीमत भगवत गीता मैं दिखाएंगे पहले इनकी सारी छूरी बताता है दास और ये पार्खीस जो संत हैं ये नहीं मानते कि उपर कोई लोक है सत लोक है या कोई स्वर्ग लोक है ये नहीं मानते कहता है ये सब कालपनिक बाते हैं कालपनिक बनावटी और इनका ये भी मानना है जैसे कोई परसन करता है क्या परमातमा बगतों पर दया करता है दुष्टों को हानी करता है वो कहता है कि जो भगवान है यह नहीं और प्रमात्मा किसी पर ना रह्म करता है ना कोई दुख देता है वो कुछ नहीं करता प्रमात्मा है यह नहीं अब इसके विशे में आपको दिखाते हैं ये चातुर प्राणी की बाते होती हैं जो चातुर प्राणी है चातुर प्राणी चोर है और मूड बुगद है ठोट ये संतों के निकाम की इनके देगल जोट अब ऐसे विक्तियों के पास भी जनसमू बैठा है कमाल कर दिया है बगवान कितनी सरदालों कितने डिवेटी हैं आँख मीच कर बैठे हैं गुरु जी जो बता देते हैं वो सही है बिलकुल सही है अब इतने चतुरता ये संत पद पर प्राणी होते ही है कि एक आम जनसादान तो कोरा कागज होता उसमें कुछ भी लिख दे उसमें तो वही अंकित हो जाते है तो इस परकार लाखों लोगों को डवोए बैठा है अब देखना ये है सिरिमत भगवत गीता और जैद्याल गोइंद का इसका नुआदक है और ये कौन सी है पद छेद अन्वे साधरन भासा टीका सी ये इसका नुआदकरतान इसका यो नाम लख रख है और देखना ये है अज्धाय नमर सोला और सिरिमत भगवत गीता और इसका सलोक नमर साथ से सुरू करेंगे अब गीता ग्यान दाता कहता है कि मैंने उपर तो बता जिया डेवी परकरती वालों की जो जानकारी दे दी अब दूसरी असूरी परकरती वाले हैं वो दो परकार के विखती है तो असूर सुभावाले मनुस ये साथ मास लोक में असूर यानि राकसुस सभावाले मनुस परवर्ती और निवर्ती इन दोनों को भी नहीं जानते इसलिए उन में ने तो बाहर भी तर्गी सुद्धी और ने सिरिष्ट आत्रन है और ने सत भासन ही है वो सती बात नहीं कहते हैं वो बात को घुमाते हैं जूठ बोलते हैं अब आठमे स्लोक में देखिएगा अध्याय नमर सोला के आठमा वे असुर परकरती वाले मनुस कहा करते हैं कि जगत आश्रे रहित है सर्वता एसत है और बिना इस वर के अपने आप केवल इस्त्री पुरुस ये नर्मादा के से उत्पन है केवल काम ही इसका कारण है इसके सिवा और क्या नमे में कहा कि इस मिठ्था ग्यान को अवलंबन करके जिनका सभाव नश्ट हो गया है और जिनकी बुधी मंद है वे यानि जड्मती वे सब का अपकार करने वाले कुकरमी उगर करमना उगर करमना वाने नकम में ये बकवाद करने वाले कुकरमी मनस जगत के नास के लिए ही समरत होते हैं परगट होते हैं इसका अर्शिये अपना अत्माव इस पवित्र शिरिमत बगुत गीता नहीं सफ़ष्ट कर दिया कि वो असुर सुभाव के विक्ति होते हैं जो ये कहते हैं कि कोई बगवान नहीं यानि सिरिष्टी अन इस्वर है ये जगत अन इस्वर है इसका कोई बगवान नहीं अब ये जो कबीर पंथी कहलाता है वसे तो इसको कबीर पंथी कहते हुए दास को तो सर्म आती है लेकिन इनके ग्यान को सारवजनिक किये बिना जनता को समझ मनी आवे कि ये कितना मिथ्था ग्यान परचार करें इस अभिलाश दास जी ने एक गीता सार दिखा है इससे कोई पूछता है जैसे इसके भगत काफी यहां आए थे हमसे मिलते रहते थे उनसे वारता होती रहती है तो वो क्या बताते हैं कि वो अभिलाश दास जी ने सेंकडों पूछतक बना रखी है और एक गीता सार भी बना रखा है वो गीता सार पर ड्यादास ने ये चातुर प्राणी होते हैं जो इनके इस अग्यान विधान में उल्टी सुल्टे करके जो समर्थन इनको महसूस होता है उनको तो ये ले लेते हैं अपने परमान में बाकी सलोग छोड़ देते हैं शिरीमत बगुत गीता में साथ सो सलोग हैं और इस बने पुरुष ने अपने अनुसार जो इसको चाहिए थे जो इसके अनुकूल थे वो वो सलेट कर लिए बाकी छोड़ दिये फिर ये ऐसे विक्ति अग्यानी पुरुष क्या कहा करते हैं कि ये गीता में मिलावट है और सही सार निकाल का अमने दे जिया गीता सार ये सही गीता है देखा हूँ आपको इडिके देखिएगा ये है पुस्तक गीता सार अब इलास दास इसके अनुवाद देखे पूरा टिटेल दिखाएंगे यहां से ये प्रकासिक है कबीर पारक संस्थान संद कबीर मारक परितम नगर इलहबाद से ये वहां से छपी है पहली बार सन 1905 में उत्तुरा को जो बहुता कब से ये विस घोल रहा है समाज में 1905 में पहली बार से पी थी और मुद्र के इंडियन प्रेस प्राइविट लिम्टिट पन्ना लाल रोड इलहबाद अब दिखाता हूँ आपको इसकी कलाबाजी देखियो स्वामी जी क्या प्रमात्मा अपने साथ घखे पाप नास करता है को बारेंगे लेकिन बार मन को ये चाहिए कि हम पाप भी करें तो बंदना करें तो छमा कर दे इसलिए लोग गड़ते गड़ते ऐसा भावक बर्गवान बना लिये हैं कि सारा पापकर उसका नाम ले लो कट जाएगा और इससे गड़बडी और बढ़ी है कोई काठने वाला नहीं है जो हम करेंगे वो भरेंगे चाहे गिरस्तु चाहे सादु हो जो करम करेंगे फल पाएंगे कहीं जाएंगे नहीं और फिर गीता सार के आठ परिष्ट पे ये क्या कहता है विलास दास सारा कुछ भूमी का लिख कर ये क्या कहता है गुरुदेव सब का मंगल करें और यही सुबांक सा है मेरी बता एक तरफ तक है है यो कि गवान कुछ नहीं कर सकता फिर गुरुदेव तेरा मंगल करेंगे त कहीं सिर पैर नहीं पाओगा भी तो शटाट है इसकी कलावाज दिखाता हूँ ये देखिएगा अध्धाय नमबर 16 का इसने अनुवाद किया है अपनी इस गीता सार में अध्धाय 16 और ये गीता सार है इसने एक से लेकर ये छटाव सलोक है इसने क्या किया है? इसकी देखो कितनी कलावाजी है यहां से दिखानी पड़ेगी थोड़ी इस चतुर आदमी ने केक रख्या है अपने घर का निला रहा है इसने कुछ ने खुद अनुवाद किया इसने क्या लिखा है जो ये पुष्टक दास ने अभी आपको दिखाई थी गीता प्रेस गोरपुर से परकासित है इसमें से कहा कि मैंने अनुवाद इसमें तलिया इसका अनुवाद अनुवाद ले रहा है फिर अपने अग्ञान विधान को सिद करने की कूचेश्टा की है ये आपना भी देखा था ये गीता है पद छेद इस गीता का ये नाम है पद छेद अनुवाद और साधान बासा टीका सही थे अब ये देखो ये गीता सार इस गीता सार की भुमी का में इसने क्या लिखा है गीता प्रैस की अनवे पदछेद वाली गुट का गीता अर्थ समझने में साइक हुई है यानि इसने इससे अर्थ लिये हैं पर्तेक्स और अपर्तेक्स में जिन की रतनाओं के सहयोग से मेरा येकारिया पुर्ण हुआ है उनके परती मैं हर्दे से कर्टेज्य हूँ यानि इस पूस्तक से इसने अनुवाद लिये हैं और अपनी अज्ञान सोच को उस विधान को सिध करने की कूचेश्टा की है अब हम आते हैं इसके दोवार अनुवादी सोल में जाये के और सतर में सलोक में ये गीता सार और परिष्ट दो सो तीन पर अब सात्मा सलोक इसने कैसे किया है असूरी सभाव वाले ये नहीं जानते कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए उनमें ने पवितरता होती है और ने उत्तम आचन होते हैं और ने तो उनमें सत ही होता सत नहीं सत बासन इसमें सत बासन लिखा है सपष्ट अब आगे देखो आसुरी सभाव वाले यह नहीं जानते कि किस कारिये में परवर्थ होने से बलाई है और किस कारिये से निवर्थ होना चाहिए अथवा कर्म मारग क्या है तो थाट्याग मारग क्या है वे कर्द्व एकर्त्व बुधी से हीन होते हैं ठीक है यहां लिखा नीचे जिसी में उन में सत्ता की बहुत कमी होती है असूर सबाओ के लोग होते उनमें सचता की यानि सचाई नहीं होती उसकी बहुत कमी होती है अब देखो दोसो चार प्रिष्ट पे गीता सार वे कहते हैं कि ये जगत मिठ्षा तथा आधार रही थै इसका कोई ईस्वर नहीं है ये अपने आप पैदा हुआ है ये केवल भोगों के भोगने के लिए है इसके अतिरिक्त और क्या है अब देखो इसने फिर आग गया ये तोनवाद नोकानों ले लिया गीता प्रैसवादों का इब इसने ये बकवाद सुरू करिया अपनी तरफ से इस लोक में वास्तों में जो लोग किसी परकार चेतन सता नहीं मानते जो लोग संसार के के अलभोग की वस्तु मानते समझते हैं दुराचार में लगे रहते हैं उन्हें आशुरी संपदा युक्त कहा है जगत करता इस वर नहीं मानना आशूरी संपदाग नहीं यदि वह अध्धातमवादी या सदाचार परियान है अब देखो ये क्या कहना चाहता है गीता जी के इस लोग को इसलिए इसने लेना अनिवारिय समझा के कहीं तेरे चेले पीछे ते कोई पढ़ ले और इसकी पहले लेली पापोती कर दूँ ये क्या कहना चाहता है कि असूरी सभाव के लोग वो नहीं होते जो सिरिष्टी को बगवान रहित मानते हैं वो नहीं होते वो होते हैं जो दुराचारी होते हैं जब इसमें सभष्ट लिख दिया गीता जी मैं कि जो इस परमातमा रहित मानते हैं सिरिष्टी को कि इसका कोई करता नहीं है अनिस्वर उसी को कहते हैं तो ये कह है ये तो बात ठीक है गीता हम लिखा है कि असूर सभाव वाले इस सिरिष्टी को इस्वर रहित मानते हैं परमातमा इसका करता नहीं मानते हैं यह कहना चाहता है कि गीता जी के इस सोल में जाय के साथ से लेकर नो तक है, इसमें उन लोगों को आसूर यानि राक्स सबाव को नहीं कहा, जो बगवान इसका करता नहीं मानती है, जगत का, उन के लिए कहा है, जो दुराचारी है, इसमें सप्रट लिखा देखियों पढ़ क परी रख्या कई सेक्ड़ों वरसों से, यह देखना है, यह गीता प्रेस गोरुपर से प्रकासित, इसमें सप्रट कर रहा है, सोल में जाय के, साथ में सलोक में, अद्धाय नुमर सोला का, आठमें सलोक में कहा है, वे आसूरी परकर्टी वाले मनुस, यानि राक्सस है, अपने आप हिस्त्री पुरुष के से योग से उत्पन होता है, अपना अत्माँ, उन राक्सस अभाव वाले विक्तियों में से एक गुण ये भी है, कि जो जगत को बिना इस वर का मानते हैं, और ये लिपा पोती क्या करने की चेश्टा कर रहा देखिए, और फिर क्या उधार लिया, इसने देखना, गीता सार, अबिलास दास का गीता सार, ये देखिए, अध्याय नमर 16 के इसने थोड़े से सलोक लिये हैं, उनना से, ये गीता सार प्रिश्ट नमर 204 पाएगे हैं, ये क्या कहना चाहता है, कि जगत करता इस्वर ने मानना, जगत का करता इस्वर ने मानना असूरी संपदा नहीं, ये अपनी लिपा पोती कर रहा है, अपने को टालना चाहता इसमें से, और फिर क्या बताता है, ये दीव है, अध्धातम वादी या सदाचार प्रियान है, यानि अध्धातम वादी है ना जो बगवान, अध्धातम किसे कहते हैं, पर्मातमा के बारे हम जानकारी, ये ये कहना चाहता अभी लाश दास के, जो पर्मातमा का करता नहीं मानते, और जो अध्धातम मारग में लगे हुए है, वो असूर सुभाव के नेक है, गीता मैं, पता इसका अध्धातम खाकर रहगा है, जब नों का जगत अनादी है इसका करता खड़ा करना ये मन की कल्पना है कर दिया सपरेट बादास जी ने कि इसका कोई करता खड़ा कर ले और किसने कोई बनानेवाला है तो ये कैवल एक बनावटी बात ही कल्पना है इस वर लोगों के मन का काल्पनिक दीपक है यहनी बनावटी बाते हैं सारी उसकी आवशकता तब समाप्त हो जाती है जब सव रूप ग्यान रूपी सुरिय हर्दे में उदित हो जाता है यह सव ग्यान के बताव हैं कि यह मान ले मैं सरीर नहीं हूँ आड़ चाम का पूतला सरीर है इसमें यह रक्त घूम रहा है और जीव तो इससे अलग है बस यह इनका अपना सरूप मान ले वो मुक्त हो गया और फिर समाधी लगाना बताते हैं कि ऐसे हटता चला जाए तो सरी नहीं है तो रक्त चाम का पूतला नहीं है तो मन भी नहीं है तो कती स्वन हो जा यानि माइंडलेस मैन हो जाने के बाद यह मुक्त मानते हैं मुक्ष मानते हैं फिर आगे क्या बताया है इसने और लिपा पूती की है देखिए कि जैसे गीता जी में कहा है कि वो असुर सभा के हैं जो इस्वर नहीं मानते करता नहीं मानते इस्वर को कोई दुराचारी हो और इस्वर मानता हो तो क्या वह देव हो जाएगा और यदि कोई इस्वर तो नहीं मानता यानि इस्वर तो नहीं मानता हो परन्तु उसे सवरूप ग्यान आतम ग्यान हो तथा वह सदाचारी हो तो क्या हुए असुर माना जाएगा देख ये अपने चेलों को दड़ रखने के लिए के तेरा दामन थामे रहें ये छोड़ना जाए ये सिद्ध करना चाहते हैं के ये जी गीता जी के सुड में ध्याय के साथ आठ नो में वरनित इस विवरन के आधार से केवल उस विक्ती को जो इस वर नहीं मानता हो उसको नहीं माना जा सकता असुर सभाव का क्योंकि दुराचारी विक्ती और बगवान मानता हो ये कह रहा है अविलास दास जी तो कहते हैं वो क्या अच्छा आदमी हो सकता है देव हो सकता है दुराचार करता हो और बगवान की बगति करता हो बगवान में आस्था हो आस्तिक हो तो क्या वो देव हो सकता है इसलिए गीत़ अध्याय नंबर 16 के इन सलोकों में यही अर्थ मानना कि जो शर्ष्टी का करता इस वर ना मानता हो और अज्धात्मिक हो तो वो उसके बारे में थोड़ा कहा है तो तेरा ज्धात्म ग्यान खाक है जब जीव ही बगवान है जगदावी बगवान कुटावी बगवान फिर क्यों दुनिया को मुर्ख बनाई बैठा है कबीर साहिब को तो विजट से नाष करना चाहते है काल के दूद और ये दीमक है परमात्मा कबीर जी के कबीर पंथ में इसका नाष करने इसका जनम हुआ है यह सबस्क्र किया गीता जी में कैसे वेक्थी संसार का नाष करने के लिए ही उटपन होते हैं और कबीर साहिब के अब देखो फिर देखिएगा ये सोलमा जाय गीता सार अविलास दास के ही विचार ये देखिएगा ये क्या कहता है कि कोई मुन्श दुराचारी हो और इस्वर को मानता हो उसमास्था हो तो क्या वहे देव हो जाएगा और ये दी कोई इस्वर तो ने मानता हो परन्तु उसे सवरूप ग्यान आतम ग्यान हो तुथा हुए सदाचारी हो तो क्या हुए असुर माना जाएगा अब देखो अब यहां सवश किया है कि वास्तों में तो जगत अनादी है ये भवि लाश्दास के विचार इसका करता कोई भगवान नहीं है इसके रचने वाला इस्वर लोगों के मन की कलपना है और यहां देखो जगत करता इस्वर ने मानना असूरी संपदा नहीं है यदी वह अध्धातमवादी या सदाचार प्रायन है ये अपनी लिपापोती कर रहा है अपनी आरतिया पैसाजय भी हो यदी उसमें अध्धातमवाद है अध्धातमिक है सदाचारी है और फिर यहां क्या कहता है कि कोई मुनश्दुराचारी हो और इस्वर मानता हो तो क्या वह बलाव्यक्ती हो सकता है क्या वो देव हो जाएगा यदी कोई इस्वर ने मानता हो यानि विलाश्दास परन्तु उस सवरूप का ग्यान हो तो वो सदाचारी हो तो वह क्या असुर माना जाएगा अब इसके इस जगत का करता ने मानना असुर सम्पता नहीं यदिव है अद्धातमवादिया सदाचार फिर कहते हैं वास्तों में तो जगत अनादी है इसका करता खड़ा करना एक मन की कलबना है करता है नहीं बगवान नहीं है कोई और इस्वर लोगों के मन की कल्पना फिर ये कहता है कि कोई मुनस दुराचारी हो और इस्वर को मानता हो तो क्या वह भलादमी हो जागा देव होगा और जो इस्वर को नहीं मानता हो इस्वर है नहीं और परंत उसको सरूप ग्यानातम ग आदमी होगा, देव हो सकता है, अब गीता जी से इसका खंडन करते हैं, नोमे अज्धाय के तीसमे सलोग में, इसी श्रीमत भगुत गीता में, ये सफ़श लिखा के है अरजुन, अतीसे दुराचारी विक्ती भी हो, और उसकी भगवान में आसता हो, उसको साधु समझना चा पर इस गोरखपुरवालों की, और उसने इसकी नकल लागा, अपनी वकवाद गड़ रखी सारी, ये देखिएगा, अज्धाय नमबर नो, और इसका सलोग नमबर तीस में कहा है, ये धी कोई, अतीसे दुराचारी भी, अनन्य भाव से मेरा भग्त होकर, मुझ को भजता है वैसा दुही मानने योग है, तो ये बेईमान विक्ती है, इनोंने जनता के उधार से नहीं, काल के जाल में फसान का ठेका ले रखे हैं, अब सुक्सम बेद में कहा है, के कुष्टी हो वैसंत बंदगी कीजियो, हो वैस्या के विस्वास चरण चत दीजियो, प्रमात्मा न कोड भी लाग रहा हो, कितना ही उसको दुख हो करम का, और वो भगती पर लग गया है, तो उसे हेट ना करना, उसे नफरत ना करना, उसको भी प्यार देना, वो भगती कर रहा है, वो भगत हो गया, और वैस्या के विश्वास बगवान की सरदा हो, बगवान को मानती है वै ठीक है कर्म के अधार से कोई कसाई बना हुआ है कोई डाक्कू बन गया कोई सरावी कोई कुछ तो जब इस मारत पर लग गए है विश्वास से तो बुराई भी छुटेंगी और ये क्या कह रहा है कि कोई अतिसे दुराचारी विक्ति हो वो क्या देव हो सकता है इसलिए अब भगवान को नहीं मानता तो एक नंबर का राक्सस है उसको तो कहने की ज़रूद कोई नहीं हो तो पसू में पत्थर में उसमें क्या अंतर है जब इतना जडमती विक्ति है कि भगवान नहीं है और पिर क्या है मेरा से रह है वो नाश कर दिया ऐसे नकलियों बठा बठा दि अभी तक इस मानों के पास कोई ऐसा विकलप नहीं था जिसने कोई तुल ना कर सके तो दास ने ये तुल ना करनके आई एस आई मारा के बट्टे दे दिये बाट अभी नमेंटाम तोलांगे और इनके सब की ये को थली ये थैलेट खाली करके दिखा देगा अब देखो इसकी चतुरता दिखाता हूँ इसने गीता सार बनाया विलाजदास जी ने देखिएगा गीता सार अब परमात्मा कहते हैं ऐसे व्यक्ती परमात्मा के दुस्मन होते हैं द्रोही हैं इसने गीता सार में Möglichkeit कलावा जी दिखाई यह देख दिखातici मैं आपको यह गीता सार और अजधाय नंबर आठ का इसने सार निकाल लिया बाकी सलोग छोड़ दिये गीता जी अजधाय आठ के सलोग एक से चार छोड़ दिये ये देखो इसने कहां से पांच से शुरू कर दिया आठमे का रववा है जो विक्ति स्री भगवान ने कहा जब जीव भगवान है तो यो भगवान किता गया फिर जो विक्ति मर्तु के समय में केवल मेरा ही समन करता हुआ स्रीर तया कर जाता है मेरे सुरूप को प्राप्त होता है इसमें संदे नहीं अब इसमें अपने अडंगा डायस नहीं आपर है अब देखो छे और साथ ले लिया और साथ तक ले लिया ये देखो और आठमा भी ले लिया इसने क्या लिया है ये पारत जो मुनस अब भ्यास द अंतन करता रहता है वो अचित को अन्यतर नहीं बठकने देता है वो है उसको पराप्त करता है अब पताः इसम् गीता में एक तो गीता ग्ान दाता चुद कह रहा है आच में जाए के पांच साथ में तो अपने विशे में और आठ में के आठ में और नो में दस में किसी और के विशे में कह रहा है आगे देखना इसने फिर नो से तेरा फिर छोड़ दिये आठ में के आगे इसने देखा तू पकड़ा जागा बस आठ में मगोल मोल कर दिया इसका अथारत अन्वाद न पंदर में हम देखा हूँ, आपको ऐसी कलाबादी है, ये 9 में में देखो, अध्याय नूमर 9, गीता सार का, इसने क्या किया है, अध्याय 9 के 1 से 20 सलोक छोड़ दिये, वारत देवता, 21 से सुरू कर दिया, ठीक है, और फिर 22 से 27 छोड़ दिये, एक लेक है, 22 से 27 छोड़ दिय ये देखो, अब इसने सीधा कित सलागमारी 28 पर, आग्या समाप्त कर दिया, इसने इती कर दिया, फिर 18 लेकर 29 से 34 छोड़ दिये, कुल स्लोक 34 हैं, परमान में लिए 2 और छोड़ दिये 32, हर योगीता का सार बना दिया, रह वाद देवता, शिरीमत वगुत गीता अध्याय अध्याय नमबर 15 के अंदर, और विलकल निरनाए ग्यान है, इस अध्यायनी विक्ती ने, इस दोखेबाद ने, बेईमान ने, परमातमा के दुसमन ने, ये देखीगा क्या कर रखा है, अध्याय नमबर 10 का, इसने कुल 42 सलोक हैं, दो परमान में ले लिए, चारिस छोड़ अब 11 मा ले लिया, 11 मा में कुल 55 सलोक हैं, एक ले लिया, चमन छोड़ दिये, वारे देवता, ये, एक 55 पच्पन ले लिया, बाकी सारे छोड़ दिये, ये, बस, ये इती कर दिया, ऐसे ही सब में करक्या, इसने बाकी कुछ एक बता देता हूं आपको ज्यादा नहीं, अब था, साथ ये छोड़ दिया, पांच और छे ले लिये, और बारा से बीच छोड़ दिये, बारा से आगए टोटल छोड़ दिये, ये देखो, पंदर में दाय का, इसने पांच में से सुरू कर दिया, आई, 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 तरह गजब हो, जो माल था, जो असली ग्यान था, वो तो पैंक दिया, काठ के एक लोगए, और इसने ये, ये और आख लिया, इसमें थे, एक से लेकर चार में निरना एक ज्यान है, उर्दव मूलम अधह साखम, उपर को जड़ और नीचे को तिनूर गुन रुपी साखा वाला, उल्टा लटका संसार रुपी वर्क से है, और जो विक्ति इसको सभी पार्ट्स में जानता है, सभी भागों को जानता है, सै वेधविद, वो तत्वदर्शी संत है, और ये कबीर पंथी को आव है, कबीर साहिब की वाणि से परिचितनी प्रमیश्वर ने अपनी वाणिम्वाणि में लिखा है, अक्सर पुर से है पेड तरहा गीता सार है यह, अब इसमें इसने केवल पांसमा ले लिया, एक से चार छोड़ दिये, और छटा ले लिया, यह देखो छटा ले लिया, पर एक सहु ठासी मै पहे, eight में भी ले लिया, और फिर नूमा ले लिया साथ मा छूड़ दिया दस मा ले लिया गेरma भी ले लिया यहां खतम कर दिया भैए ठीक बारे ने उता और चौत्वे जै के एक से सोड़ा छोड़ दिये तरह आगोई ओ जा चौत्वे जै का सारा निर्ना ग्यान दे रहा कि तू यदि हट योग करेगा तेरा निर्वा क्यों करोगा और यू हठ योग बता वाप इलाश दास जी ये हठ योग बता वै ये बगवान प्रमात्मा कहते हैं ये तो प्रमात्मा के दोसी हैं अपरादी है और कहते हैं पाप पी पर बाद ना बैटो मुख देखें पाप लगए जाका नो दस मास गर्बतराश देई धिकार जिनम उसकी मा का अब इस अब इलाश दास जी ने तो ऐसा काम कर दिया चतुरता दिखा के एक समें एक राजा ने मैल बनवाना था अपने मंत्री की ड्यूटी लादी वाई बढ़िया सामान लगवाना अपनी देख रेख में अब मंत्री जी ने बढ़िया कारीगर खोजा उसने नीम रख दी सुरू कर दिया मकान बनाना फिर कहा के मंत्री जी अब चत देने के लिए वो लाआची पड़ेंगी कड़ी और सतीर तो मंत्री जी बोला भी चल लेया अपना बड़ी अमाल साथ के वो ले आया कड़ी और सतीर ले आया एक उड़न बीम उड़न बीम होता था सतीर काट का बहुत मजबूत और चंदन का सारा क्यूंकि राज़ा का मैल बने अब वो एकांट सथान पर अलग रखवा दिया सारा सामान दूसरे मकान में और जहां मैल बनाना था वहां उसकी कंस्ट्रेक्शन शुरू कर दी उस मिस्टरी राज ने उदर से क्या हुआ कि मंत्री जी ने सोचा कि राजा का काम है किसी और अच्छे कारीगर ने दिखा लेता हूँ और इस उपर के जो छट के उपर दारंदार होता है और सतीर एक वेरी इंपोर्टेंट बता है इसका के सतीर के उपर ही सारा कुछ दारंदार होता है सारा लोड सतीर पर ही आता है ये उस मिस्टरी ने बता जिया था कि जी बढ़ या सतीर लेना पड़ेगा क्यों सारा लोड इसी पर आता है तो मंत्री जी ने सोचा भी राजा का मामला है कहीं सतीर कमजोर और कोई खराब ना आ गया हो किसी और कारीगर ने दिखा लेता हूँ और अन्य राज बला लिया उस राज को यानि मिश्टरी को लकड मिश्टरी को दिखा कि भी देखना यह सतीर ठीक है न अब ये बेइमान होता है का दाना लाइक सा उसने सोचा अपनी पर भूता बना नमबर तरे बने जाएंगे फिर तुझे मिलेगा काम राजा का वो कहने लगा कि मंत्री जी ये तो कती बहुत खराब है इसको मैं करता हूँ ठीक अकाँ भाही कर दे ठीक जो लेगा पैसे मैं दे दूँगा वो लेया रंदा ठाक है अलागया उसने गिसाने दो दो इंच तार दिया दोनों तरफ शेर चमकाई दिया कती अग देखो ही वह ना गुणिये में मंत्री ने भी उचमकता दिख्या क्योंकि यह अथा रंदा लगाए दिया मंत्री जी ने सोचा भई देख किसी बात बिगड़ जाती अगर नो का नो रख देते सत्पतर राजा डाट मारा हो मेरे पै उसने सोची एक मिस्त्री नो और दिखा लो कि दे फिर भी कसर रहे गियो वो एक और बुला लिया उसे कहा के देखना राज मिस्त्री जी सतीर ओके है ना नो बहला जी समद बहुत तरूटी है अग भाई करिये ठीक तू अगा वीले दो दो इंच उसन तार दिया दोनो तरफ से लगया रंदा लगाने अब संका होगी मंत्री जी को के वया तो बात बगड़ जाती जेख दूसरे नभी दूसमत तरूटी काड़ दी फिर उसने तीसरा वला लिया उसने उसके निरक्षण चार पांच आप करवाई दिया और सब ने दो दो इंच तार दिया चारो तरफ से वो कड़ी बन गया कथी उड़न बैटन रहे गया हो अब मंत्री न सोचले वह इबताँ चार पांच आप निरक्षण कर लिया अब जब उस मिस्त्री ने चिनाई जो कर रहा था कंस्ट्रेक्षण जब छत लेवल पर पह पहुंच गी दिवारें जब उन बेलदारों से कहा के वाई जाओ सतीर लिया उठा के वब्ये जे दस देने पंधरा अगलाओ सतीर उठाओको तो इतना भार रहा था दो फुट भाई दो फुटकार कम से कम पंधरा शोड़ा फुट बीस फुट लंबा तो पंधरा बीस गए उठाने के लिए बेलदार वह जाके देख्वाने मंत्री जी से पूछा जी आमने वो सतीर चा यह कारीगर मंगावा है, मंत्री बोला ले जाओ यू रहा, वो न दो जड़ा अंदर लिया का अंदेव है, बाकी आओं खाली, अब वो कारीगर के पास जा के वो कहने लगे ले, वही कारीगर सतीर ले, वो देखा रहा है, निकम्यो मन तो सतीर मंगाया था, तुम तो कडी ले आए, अब स साथ साथ मंत्री जी आगे, मंत्री जी क्या कहता है, कि कारीगर तने तो मेरा पर डाट मरवादी होती, इसमें तो गणियत रूटी थी, पांच कारीगर बलाई वहना, और उन न योग सतीर सही सैट कर दिया, नह भला खाक सैट कर दिया, इनन नास कर दिया, इसका दे, मातमार उक्कारीगर नहीं के करूंपता यू बठा बठा गे इसका फिर और सतीर लेया गया और तब वो मकान रजा का बन्या है तो पुन्यात्माओं ये ऐसे नीम हकीम है इन्होंने सद्गरंथों का ग्यान था नहीं और सतीर की कडी बना दी साथ सो सलोकों की गीता को अरित इतने काट कर जोंकर 383 बड़ी हवा की नकली वाव भई वाव बले मानसो तुमने तो यू नास करन का ठेका ले राख्या इसा जातमार का अब ये विक्ती पार्खी जो संत है ये विलास दास जी तो इसके भगत बताते हैं कि इन्होंने बड़ी पुष्टक लिखी हुई है वेद क्या कहते हैं वेद क्या कहते हैं एक बहुत बड़ी पुष्टक है इनकी वो दास ने पढ़ी इसकी पुष्टक वेद क्या कहते है क्या कभी वेदों को भी पढ़ा वेदों को पढ़ा वेदों को पढ़ा लेकिन यहां तो वेदों को पढ़ा वेदों पर लिखा वेद पर मेरी पुष्टक वेद क्या कहते है और ये क्या कहता है कि मैंने वेदों को पढ़ा हराज भी पढ़ता रहता हूँ फिर इससे पुछते हैं जैसे इसका विधान है ये भी खुद बताता है इसकी पुछतों में लिखा है कि प्राहरब्द के कर्म यानि किस्मत में लिखे हुए दुख सुख जीव को भोगने ही पढ़ेंगे इसमें कोई परिवर्तन नहीं हो सकता स्वामी जी क्या प्रमात्मा अपने साथ दक्ये पाप नास करता है विसुनियम को लोग अस्थूल बना करके एक ऐसा बना देते हैं कि वो किरपा और कोप करता है किरपा कोप करने वाला कोई नहीं है जो हम करेंगे वो भरेंगे लेकिन कमजोर मन को ये चाहिए कि हम पाप भी करें तो बंदना करें तो छमा कर दे इसलिए लोग गड़ते गड़ते ऐसा भावक भगवान बना लिए है कि सारा पाप करो उसका नाम ले लो कट जाएगा और इससे गड़वड़ी और बढ़ी है कोई काटने वाला नहीं है जो हम करेंगे वो भरेंगे चाहे गरस्तों चाहे सादों जो करम करेंगे फल पाएंगे कहीं जाएंगे नहीं अर्यूनों के मने वेद भी पड़े है इन खाख वेद पड़े अब दिखाता हूं वेदों में क्या कहा है वेदों मत ये लिखाख परमात्मा गोर पाप का विनास कर दीता है ये देखेगा ये जुरुवेद और ये महर शीदान सरस्वती द्वारा इसका नुवाद है परकासक हैं सारवदेश सी कारिया परती निदी सबाद दो पटा पांस महर शीदान दभौन राम लामेदा नहीं दिली से और ये यहां से चपा है परिंस आफशेट प्रिंटरिक्स पंदरा सो दस प्रोड़ दिया उस तरियागन निदी दिली से आठ में अध्याय का और तेर मास लोग दिखाते हैं आठ में द्याय का तेर मास लोग इसमें क्या लिखा है कि देव करते से एनसे एवजनमसी मनुस करते से एनसे एवजनमसी पितर करते से एनसे एवजनमसी आतम करते से एनसे एवजनमसी एनसे एवजनमसी अब ये 241 पाव ने इसकी संस्कृत पढ़ दी है अब 242 पाव इसका अनुवाद है 242 पाव इसमें क्या लिखा है कि हे सब के उपकार करने वाले मित्र आप दान देने वाले के अपरहद के विदाश करने वाले है अब पुनातमाओ ये तो सारे के सारे जितने संतर, महंतराचारियर, संकराचारियर, महरशियर, संत, अविलाशदास जैसे तो ऐसा काम कर दिया है मेरे साथ में एक विक्ती था, वो किसान था और अकाल गिर गया उसने सोचा वह खेती में तो काम गुजाराब चला है नहीं तो कोई और दंदा कर ले उसने क्या सुरू कर दिया ये चाकी राण का काम ले लिया उसने दो वसोली खरीज दी वो कट कट करन की और चाकी राण का काम उसने सुरू कर दिया अब पहले चाकी कैसे आकरते हाथ से चलाने वाले जो चकी पत्थर की होती है उसके पाट होया करते तो होते हैं भी जाओं में तो बहुत हैं और वो घिस जाते थे चलते चलते तो उनको ऐसे समझदार सा वेक्ति उनको चाइंड दिया करता चाटे मार देता वो फिर से वरकिंग ठीक हो जाती उनकी तो उसको चाकीराना करते हैं अब उसने कभी काम किया नहीं था पहले जनमूर्द करी एक गाओं में जाके उसने आवाज लगाई कि चाकी ठीक करवा लो एक बुढिया बोली भाई आजा चाकी ठीक कर दे मेरी अग ठीक है ताई बता कॉन सी है भाई या देख ले उसने उतार के पाठ रख लिया बुढिय कैन लगी भाई मैं कुए तपानी ले आओं दूर दूर कुए ओया करते गाओं में और आप इतने यचा की ठीक कर दो का अच्छा ताई जा बेश सकते हैं अब उसने कदे काम करया नहीं थार नहीं सोची जल्दी-जल्दी कर ले जो पहले आवाज में काम मिल गया तो यहां कि बुढिया चवन दे नहीं और तू भाग ले अपने सारे ओजार उठा के और जो नीचे वो बैठा था उपर एक पातर था मिटी का मठका छोटा सास में घी डाल रहा था बुढियान गर्म करकर गर्मिया का जन था और उपर बांद दिया करते बिली कुते के डर से उपर क सब्सके डाल रशी डाल के रिक ठीका बना दिया करते उसमें वो डरेक्षा उसन अबरोला मिटी का मठके में घी बहुत बढ़िया पांच दस किलो अब वो जल्दी में बाजन लाग जया ओपर तो ठीके बढ़ पड़ गया था वो पातर उसके लाग गया उसके लाग तो उसने सोचा तो जल्दी निकल उदर से बुढ़िया आगी पानी का मठका लेका कच्छा मठके होते थे न गड़े और उसका नाम तुछा था रे क्या नाम है तिरा विला रमलू बला रे रमलू तो नहीं रो लिए तो नहीं यूख एक रहा मरा मठका फुड़ुआ दिया इन्यों बला ताई बीतर देखें जाए रोएं जाए कितकी तर रोएगी तो इन्न कित कित रों एक नहीं सारें कि इन्न या चाकिरा रखी है ऐसा नास के रखा है यो मेरे सी दानन्द वेद्दों का विद्वान पाक रहा था अक इस जैसा विद्वान नहीं इसने भी इस पॉइंट पर क्या कहा है कि परमात्मा नराकार है और परमात्मा सादक के पाप नास नहीं करता बता फिर और परमात्मा के एक रहेगा क्योंकि हमें कोई कस्ट है प्राहरुद में अपने जीवन में वो पाप से होता है और सुख पून से होता है और उस दुख का नास होगा जब हमारा प्रहरब्द के पाप का नास हो जागा जैसे पैर में काटा लगया हो किसी के और उसको कोई ये कहे के भी पैर का काटा तो निकला नहीं जुता पैर ले आगे काटा नहीं लगेगा उस काटा लगे पैर में जूता नहीं पहना जा सकता है वो तो काटा निकले और फिर उसको खला देख अब जूता नहीं निकालना इस सफर में बहुत काटे हैं तो फिर इस डर से वो जूता कभी नहीं निकाल लगा कि कहीं फिर से काटा नहीं लग जा तो पुन्यात्माओं किसी के कोई कस्ट है, सरीर में है या संसारी कोई दुख है, कोई हानी हो रही है, कोई करजा हो गया है तो उस से दुखी है वो और कोई ये कहे कि ये तो तेरा प्रावत भोगना ही पड़ेगा तुझे बगती कर ले, अब बता, दुखी आदमें बगती कर सकता है जिसने देना हो, दो लाख रप्या करदा, खड़ा दिखाई देव करदे वाला और भी कोई सिर मदर्द हो, पेट मदर्द हो, वो कैसे बगती करेगा तो पहले वो काटा निकला है पाफ करम का, तब सुख हो और फिर वो राम नाम का जुटा उसको ये मरियादा बताई जार ये वगती दी जाओ फिर आजी वन पालन करेगा वो भगत तो ये क्या कहते हैं, देखी एक जलक है साथ में इस एक नकली महरिसी की और देखा है, दोन्यों का ताल मेलसा लग बगमिलता जुलता है इनके विचार देखी ये एक सत्यारत प्रकास है, इसकी रतना महरिसी दाननद की अब देखो, मातमा जी ने नो देखा इस पोजमा तब मरजाद में कटक है अक महरिसी पड़या होगा, बगवान पा लिया इसने, अरीब देखना इसका ज्ञान दिखाता हूँ थोड़ा सा, एक कजलक मतेरी इतना सम्झ नहीं इसकी तर दो तीसी दोके देखी आमनकती ये सत्यार्थ परकास है और ये इसमें क्या लिखा है कि वेद आदी, विविद, सद सास्तर परमाने संविनता है यानि वेद आदी, सभी विविद परकार के सद सास्तरों का आधार से इसकी रचना हुई है किसने करी हरतना इसकी देखो कितनी महीं माक रखिया महरशी दानन्द की शिरीमत परमहन से परिवराजक आचारिये महरशी दानन्द सरस्वती स्वामी वीर अचित है और ये कहां से परकासित है वेदिक यती मंडल दानन्द मठ दीना नगर पंजाब से ये छपा कहां से है आचारिये प्रिंटिंग प्रेस दानन्द मठ गुहना मारगरो तक से इसके सात्मे समुलास में ले चलते हैं आपको इसकी कलावादी देखियो 154 परिश्ट परिश्ट सात्मा समुलास सब्तम समुलास